हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है कॉलेज नॉलेज Chemistry Classes में। तो आज हम Chemical Kinetics का एक अलग वीडियो लेकर के आ गए हैं, है ना। हम Chemical Kinetics के लिए मैंने इससे पहले भी तीन चार वीडियो लेक्चर अपलोड कर चुका हूं, तो आप उसको देख लें, जिसमें मैंने बेसिक्स को बता दिया है कि रेट ऑफ द रिएक्शन हम कैसे निकालते हैं, ऑर्डर क्या होता है, मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है, है ना। तो इस वीडियो लेक्चर में हम क्या देखने वाले हैं, जीरो ऑर्डर रिएक्शन को देखेंगे, शून्य कोटि की अभिक्रिया को देखेंगे। तो इस वीडियो लेक्चर में हम पूरे डिटेल में समझने वाले हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शंस को, इसमें क्या होता है समझेंगे, जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के एग्जांपल भी देखेंगे, साथ ही साथ इसमें हम इसका रेट ऑफ द रिएक्शन भी निकालने वाले हैं, है ना। और लास्ट में हम इसका ग्राफ प्लॉट भी करने वाले हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी करेंगे, जो भी हमारा डेरिवेशन आएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, समझते हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन होता क्या चीज़ है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि अगर ऑर्डर क्या होता है समझना है, ऑर्डर मॉलिक्यूलरिटी, तो आप इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर को एक बार जरूर देख लें, है ना। चलिए समझते हैं। तो ऐसी अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया जिसका वेग अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। तो एक लाइन में डेफिनेशन आप ये ले सकते हैं कि कोई भी रासायनिक क्रिया, कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है, है ना। जैसे नीचे मैंने ए टू बी लिखा है, देखिए ए से बी एक रिएक्शन हो रहा है, तो इस रिएक्शंस का हमें क्या निकालना है, वेग निकालना है। क्या निकालना है, अभिक्रिया का वेग। किसी भी रिएक्शंस का हमें निकालना है वेग, अभिक्रिया का वेग। तो एक पॉइंट आप यहाँ पर अच्छे से समझ लें कि रिएक्शन होगा, रिएक्शन ए से बी हो रहा है, लेकिन हमें उसका क्या निकालना है, उसका स्पीड निकालना है, वेग निकालना है। तब की बात हम जब कोटि या फिर ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन की बात करते हैं तो रिएक्शन का वेग पे बात करते हैं ना। तो ऐसी कोई भी अभिक्रिया, ऐसी कोई भी रिएक्शन जिसका वेग किस पे डिपेंड नहीं करता है, तो अभिकारक, अभिकारक मतलब इंग्लिश में बोलेंगे रिएक्टेंट। तो ऐसी अभिक्रिया जिसका वेग रिएक्टेंट या फिर अभिकारक की सांद्रता मतलब कंसंट्रेशन पर निर्भर नहीं करता, शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। क्लियर है ये? अब हम देख लेते हैं अगला, ये अभिक्रियाएं प्रारंभ से अंत तक एक ही वेग से होते रहती है, अर्थात वेग स्थिर रहता है। मतलब अगर यहाँ पर नीचे हम लोग जैसे एक रिएक्शन लिखा है ए टू बी, मतलब स्टार्टिंग में जितने स्पीड से ये रिएक्शन हो रहा था उतना ही स्पीड से लास्ट तक ये रिएक्शंस होते रहता है। इसको हम बोलते हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन, क्योंकि अगर वो अभिकारक की सांद्रता पे डिपेंड करता, मतलब रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता, तो क्या होता, वो चेंज होता उसका स्पीड। लेकिन ये रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता है, अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करने की वजह से इसका जो स्पीड है, इसका जो वेग है इस रिएक्शन का, वो हमेशा एक समान बनी रहती है, इसलिए वेग स्थिर रहता है। अब जैसे एक रिएक्शन लिए हैं हम यहाँ पे, माना एक अभिक्रिया लिए हैं ए से बी, जहां पर पता है ए क्या है हमारा, ए आपका है रिएक्टेंट या फिर अभिकारक जिसको बोल सकते हैं हम लोग, क्या ये एक रिएक्टेंट लिख देते हैं, है ना, या अभिकारक लिखेंगे हिंदी में। ये हमारा क्या है बी, हमारा बी प्रोडक्ट है। तो ये हो गया एक रिएक्शन हो रहा है ए से बी, जिसे नीचे हम लिखा भी है जहां ए तथा बी क्या है, क्रमशः अभिकारक उत्पाद है, मतलब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है। इस अभिक्रिया का वेग ए की सांद्रता पर परिवर्तन करने पर निर्भर नहीं करता, अतः अभिक्रिया का वेग स्थिर रहता है। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर जो अभिक्रिया का वेग है वो रिएक्टेंट मतलब अभिकारक क्या है यहाँ पे? ए है ना हमारा, उसकी सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, उसकी सांद्रता में हम परिवर्तन भी करते हैं, चेंजेस करते हैं उसके कंसंट्रेशन में अभिकारक के, तो हमारा अभिक्रिया का वेग में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है, स्थिर रहता है। यही हमारा क्या है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। अब हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं, फिर हम आएंगे इसका रेट ऑफ द रिएक्शन कैसे निकालेंगे, समझेंगे सब डिटेल को। तो एग्जांपल में जैसे सबसे पहला एग्जांपल लेते हैं हम लोग, एन टू ओ है, है ना, नाइट्रस ऑक्साइड का क्या करेंगे हम, रिएक्शंस कराते हैं तो बनता ही है N two plus O two बनता है। तो अगर इस अभिक्रिया का वेग की बात हम करेंगे, इस अभिक्रिया का हम क्या निकालना चाहेंगे, वेग, है ना, अभिक्रिया का वेग या अभिक्रिया की दर, तो किस पे डिपेंड नहीं करेगा वो, एन टू ओ पे डिपेंड नहीं करेगा। लेकिन हम देखते क्या है, रेट ऑफ द रिएक्शन हमेशा अभिकारक के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है, मतलब अभिकारक की सांद्रता पे निर्भर करता है। बट जीरो ऑर्डर रिएक्शन में अभिक्रिया का वेग अभिकारक की सांद्रता पर डिपेंड नहीं करता, तो किस पे डिपेंड करेगा, इसमें जो भी हम कैटलिस्ट यूज किए, जैसे मान लो प्लेटिनम के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होता है, मतलब एन टू ओ से N two plus O two बनना है, तो अगर रिएक्शंस को तुम्हें स्पीड करना है, मतलब जो रिएक्शन चार या पाँच दिन में हो रहा था उसको अगर एक दिन में करना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्लेटिनम इसमें डालना पड़ेगा। प्लेटिनम कैसे बिहेव करेगा, एज अ कैटलिस्ट बिहेव करेगा, उत्प्रेरक की तरह कार्य करने की वजह से रिएक्शंस का स्पीड बढ़ सकता है या फिर कम हो सकता है। तो इसलिए जीरो ऑर्डर रिएक्शन बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अभिक्रिया का वेग है, रेट ऑफ द जो रिएक्शन है, वो डिपेंड किस पे कर रहा है, प्लेटिनम पे डिपेंड कर रहा है, ना कि एन टू ओ पे डिपेंड कर रहा है, अभिकारक पे डिपेंड नहीं कर रहा है। किस पे कर रहे हो, प्लेटिनम पे डिपेंड करने की वजह से ये रिएक्शन का रेट जीरो ऑर्डर कहलाता है। मतलब जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन क्या कहलाता है, जीरो ऑर्डर। सेम एग्जांपल और ले सकते हैं, जैसे कि है टू एच आई है, से अगर हमें बनाना है H two plus I two, तो ये भी इस रिएक्शंस का अगर वेग की बात करोगे तो वो अभिकारक पे डिपेंड नहीं करता। ये क्या है, टू एच आई क्या है आपका, रिएक्टेंट मतलब अभिकारक है, है ना, यही तो अभिकारक है, रिएक्टेंट है। अब बाकी ये दोनों क्या है, प्रोडक्ट है। तो अभिक्रिया का वेग डिपेंड किस पे करना चाहिए था, रिएक्टेंट पे करना चाहिए था, लेकिन रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करता। दो एक चीज और याद रखेंगे, reaction H two plus I two आपको बनाना है तो टू एच आई से ही बनेगा वो, है ना, हाइड्रोजन आयोडाइड से ही H two plus I two बनेगा। लेकिन हम स्पीड की बात कर रहे हैं, उसकी वेग की बात कर रहे हैं, रिएक्शन होने की बात नहीं कर रहे हैं। रिएक्शन तो होगा, टू एच आई से आपका H two plus I two बनेगा, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन कितना जल्दी बनेगा, किस कितना टाइम लगेगा, ये किस पे डिपेंड करता है, ये हमें जानना है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन यही बोलता है कि रिएक्शन का अभिक्रिया का जो वेग है वो अभिकारक पे डिपेंड नहीं करता, मतलब एच आई पे डिपेंड नहीं करेगा, तो किस पे करेगा, इस पे हम गोल्ड देते हैं, gold A U as a catalyst use होता है। ये भी क्या होता है, एज अ कैटलिस्ट। तो इसके कंसंट्रेशन पे, गोल्ड के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगा कि अभी जो अभी H two plus I two जो बन रहा है हमारा प्रोडक्ट, वो कितना फास्ट बनेगा कि नहीं बनेगा। तो ये कहलाता है आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन के कुछ एग्जांपल मैंने बता दिया। अब हम देख लेते हैं अभिक्रिया का वेग को कैसे हम यहाँ पे डिफाइन करने वाले हैं, ठीक। तो जो एग्जाम्पल लिए थे ऊपर में उसी को लिखते हैं। हमारा एक रिएक्शन है ए से बी, ठीक है। ए से बी अगर रिएक्शन जा रहा है तो देखो दो तीन, अब इसको ये तो समझ में आ गया आपको। तो अगर हम अपना फर्स्ट वीडियो लेक्चर की बात करें तो यहाँ पर एक लिख लेते हैं, ये हमारा है रिएक्टेंट, ठीक, और बी हमारा क्या है, प्रोडक्ट। तो जैसे कि हम जानते हैं रेट ऑफ द रिएक्शन को लिखते कैसे हैं, तो अगर मैं लिख दूँ अभिक्रिया का वेग, जो हमने अपना फर्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ा है उसी को हम यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। अभिक्रिया का वेग हम कैसे निकालते हैं, तो आपको पता होगा अभिकारक की सांद्रता में कमी, मतलब अभिकारक क्या है यहाँ पर, ए अपना है, तो सांद्रता में कमी किसी किसके साथ, समय के साथ। यही हमारा क्या कहलाता था, अभिक्रिया का वेग कहलाता था। और हमने एक चीज़ और पढ़ा है इसमें, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, आपके रेट कांस्टेंट के और अभिकारक के कंसंट्रेशन के। तो अब हम जैसे कि हम जीरो ऑर्डर रिएक्शन में जानते हैं कि अभिक्रिया का वेग अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है, इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ऊपर में जीरो लिखेंगे। अगर जीरो नहीं लिखते तो यहाँ पे वन होता, वन होता तो वो उस पर डिपेंड करता है, हो जाता है ना। तो ये तो हम लोग अभिक्रिया का वेग समझते हैं, इसको फिर से लिख लेते हैं D A by D T लिख लेते हैं, ये हो गया। तो इसको क्या लिखेंगे, के, कोई भी चीज़ अगर पावर में अगर जीरो है तो उसका वैल्यू क्या हो जाता है, वन हो जाता है। तो इस A to the power concentration of A to the power zero का वैल्यू वन हो गया। तो हमारे पास क्या हो गया, rate D A by D T. देखो के यहाँ पर जीरो है, के जीरो इसलिए लिखा जाता है, जीरो का मतलब हो रहा है जीरो ऑर्डर रिएक्शन। ये सब याद रखेंगे, स्मॉल के है ना, ये पूरे स्मॉल के है। तो ये हमारा हो गया एक इक्वेशन, ये आ गया, ठीक। अब थोड़ा देख लेते हैं इधर, अगर हम ए से बी के कंसंट्रेशन की बात करें, सेम रिएक्शंस की बात कर रहे हैं ना, हम स्टार्टिंग में मान के चलते हैं टाइम जब जीरो था, जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ था, तब जो ए का कंसंट्रेशन कितना था, स्मॉल ए कंसंट्रेशन हमने लिया था, है ना, जब टाइम हमारा रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ तब क्या होगा, बी तो बनेगा ही नहीं, तो बी क्या है, जीरो है स्टार्टिंग में। जब टाइम टी पे, टी समय बाद ए का क्या हो जाएगा, उसमें माइनस हो जाएगा कुछ वैल्यू, है ना, जो माइनस होगा वही क्या करेगा, वही आपका बी बनेगा। तो इस पॉइंट को याद रखेंगे। क्या मैंने बोला, टाइम जब जीरो था तो ए का कंसंट्रेशन स्मॉल ए है और बी उस टाइम बना नहीं था। जब टाइम टी हो गया मतलब 10 मिनट हो गया, 15 मिनट हो गया, जिस टाइम भी बात करें हम, तब ए में क्या हो गया, माइनस हो गया एक्स, वही एक्स क्या बना, जाके प्रोडक्ट बन गया। तो हमने पढ़ा भी है कि अभिक्रिया का वेग या फिर अभिक्रिया की दर को हम दो टाइप से लिख सकते हैं, अभिकारक की सांद्रता में कमी भी लिख सकते हैं या फिर उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि। इंग्लिश में बोलेंगे तो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट डिक्रीजेस के फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर कंसंट्रेशन इंक्रीजेस ऑफ प्रोडक्ट। तो कंसंट्रेशन प्रोडक्ट की इंक्रीजेस के फॉर्म में भी लिख सकते हैं या फिर डिक्रीजेस के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसी इक्वेशंस को है ना। जहाँ पे याद रखेंगे, देखो के जीरो क्या है एक बार लिख लेते हैं, जीरो ऑर्डर रेट कांस्टेंट लिख देते हैं, है ना, जीरो ऑर्डर रेट कांस्टेंट या शून्य कोटि वेग स्थिरांक लिखेंगे, ठीक है, शून्य कोटि का वेग स्थिरांक आप हिंदी में लिख सकते हैं। तो इस, इस वाले रूल से, इस वाले हमने जो यहाँ पे लिखा है, इससे हम क्या लिख सकते हैं, इस रेट ऑफ द रिएक्शंस को, या फिर ऐसा भी समझ सकते हैं इसको। देखो यहीं से मैंने जो यहाँ पे जो डिफाइन किया है उसको आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, यदि देखो यदि उत्पाद आपका जो प्रोडक्ट है, उत्पाद मतलब होता है प्रोडक्ट बी का एक्स मोल बनता है, मैंने जैसे बताया हूँ यहाँ पे एक्स मोल बना है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एक्स मोल बना है, एक्स मोल बनता है तो क्या कर सकते हैं, समीकरण को हम कैसे लिख सकते हैं, एक्स मोल अगर बनता है, ऊपर मैंने बता दिया है, तो हम इस वाले समीकरण को अपना मान लेते हैं समीकरण एक को, तो समीकरण एक को लिख सकते हैं, उसको मैं लिखूंगा भी, कैसे लिख सकते हैं देखते हैं। इसी समीकरण को हम लिख सकते हैं। इस बार क्या है, देखो आपने D A by D T लिखा है, अभिकारक की सांद्रता में कमी, तो प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखेंगे तो डी एक्स बाई, इसको आप डी टी लिख सकते हो, D X by D T लिख सकते हैं। और हमारा क्या है ऊपर में के जीरो, जो हमारा क्या है जीरो ऑर्डर रेट कांस्टेंट है। तो ये हम लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं मैंने बता दिया, क्योंकि एक्स क्या है, एक्स उत्पाद बन रहा है, प्रोडक्ट क्या बन रहा है, एक्स मोल बनता है, बन रहा है, तो उस फॉर्म में भी हम लिख सकते हैं, मैंने बताया भी है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, डी एक्स का के जीरो है अपना और डी टी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया गया। देख रहे हो आप लोग, कुछ नहीं किया गया, इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया गया, ठीक। अब इस समीकरण हो गया अपना, मान लेते हैं ये सेकेंड इक्वेशन है, ये थर्ड इक्वेशन है, तो थर्ड का क्या करने पर, इंटीग्रेशन, समाकलन करने पर लिखेंगे। इक्वेशन थर्ड का समाकलन करने पर लिख सकते हैं आप हिंदी में, समाकलन, ठीक है। तो अगर हम इसको समाकलन करेंगे तो डी एक्स ये हो जाएगा और के ज़ीरो डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पे पता है के ज़ीरो क्या है, कांस्टेंट होने की वजह से बाहर आ जाता है, के ज़ीरो कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, बचेगा क्या डी टी, इधर क्या बचेगा डी एक्स। अब यहाँ पर एक इक्वेशन देख लेते हैं हम, है ना, जो हमारा काम की चीज़ है। कोई भी इंटीग्रेशन हम करते हैं, जैसे डी एक्स के इंटीग्रेशन करते हैं तो एक्स आता है, चाहे डी टी के इंटीग्रेशन करेंगे तो टी आ गया। फार्मूला है जिसके रेस्पेक्ट में हम इंटीग्रेशन करते हैं, चाहे एक्स हो, टी हो, वाई हो, जेड हो, वही वैल्यू यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर डी एक्स का क्या करेंगे हम, एक्स हो जाएगा प्लस के का क्या होगा, के जीरो होगा, डी टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, स्मॉल टी होगा, प्लस होगा सी। अब ये सी क्या है समझते हैं इसको, है ना। जब हम कभी भी इंटीग्रेशन करते हैं तो उसके साथ एक कांस्टेंट लिखा जाता है जिसको हम बोलते हैं इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन कांस्टेंट, याद रखेंगे इसको, हमेशा लिखते हैं। जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन कांस्टेंट लिखते हैं, ठीक है। अब इन, इस सी का वैल्यू हमें निकालना पड़ेगा, इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो अब हमने देखा है, अब देखो यहाँ पर इस ऊपर में देख लेते हैं एक बार और। तो इस वाले इक्वेशन में देखो टाइम जीरो पे, मतलब अभिक्रिया की प्रारंभ अवस्था में क्या था, ए का कंसंट्रेशन तो ए था, लेकिन बी का कंसंट्रेशन क्या है, जीरो है, मतलब बी कुछ नहीं बना है। तो टाइम जीरो पे एक्स क्या है हमारा, जो स्मॉल एक्स जो बन रहा था वो अभी क्या है, जीरो है। समझ में आ रहा है, टाइम जीरो पे जब टाइम हमारा जीरो था तो एक्स तो कुछ बना ही नहीं है, तो एक्स को क्या लिख सकते हैं हम लोग, जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा। तो इसी को लिखते हैं फिर अभिक्रिया के प्रारंभ में, है ना, प्रारंभ में लिख देते हैं, अभिक्रिया के स्टार्टिंग में, मतलब प्रारंभ में क्या हो रहा था, टाइम जब जीरो था तो एक्स का वैल्यू भी क्या हो रहा था, जीरो हो रहा था, हमने ऊपर में देख लिया। अब इसी एक्स टी जीरो और एक्स जीरो को वैल्यू को इक्वेशन नंबर फोर्थ में पुट करने पर क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू जीरो, के जीरो है, टी का वैल्यू भी जीरो है, तो सी, तो ये भी जीरो और के इंटू जीरो हो गया जीरो, तो सी, तो ओवरऑल जीरो हो गया आपका, सी का वैल्यू जीरो हो गया। तो सी का वैल्यू जीरो को कहाँ पुट करते हैं अब, इक्वेशन नंबर फोर्थ में, ठीक। तो क्या हो जाएगा इक्वेशन नंबर फोर्थ, जब c equal to zero put करने पर, है ना, इक्वेशन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा, x is equal to K zero into T plus zero. तो ओवरऑल क्या लिख सकते हैं इसको हम लोग, x is equal to K zero T. ये हो गया इसका फाइनल आपका रेट कांस्टेंट हमने निकाल लिया, किसके लिए हमने निकाल लिया, जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के लिए, ठीक। तो यहाँ पर क्या प्रूफ हो रहा है, यही क्या है, इसको क्या बोलेंगे हम, शून्य कोटि अभिक्रिया का वेग स्थिरांक। क्या बोलेंगे, शून्य कोटि अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, अभिक्रिया का देखो वेग स्थिरांक, ठीक है, हिंदी में। अगर इंग्लिश में बात करेंगे तो वेग स्थिरांक समीकरण भी लिखेंगे, ठीक है, वेग स्थिरांक क्या बोलेंगे, समीकरण, या फिर इसे zero order rate constant equation बोलेंगे, zero order rate constant reaction, sorry equation, ठीक है, रेट कांस्टेंट इक्वेशन। ये हो गया आपका जीरो ऑर्डर रिएक्शन का। यहाँ तक आपको डिराइव करना है। अगर आपसे पूछा है जीरो ऑर्डर रिएक्शन का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, गणितीय व्यंजक निकालने के लिए बोल रहे हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया का, तो ये सब लिखना है आपको और नॉर्मली इस टाइप से आपको डिराइव कर देना है, ठीक। ये बहुत ही आसान है, कंफ्यूज नहीं होना है। के जीरो यहाँ पे मैंने बता ही दिया था, के जीरो क्या है आपका, के जीरो यहाँ पर जीरो ऑर्डर रेट कांस्टेंट है, टी क्या है आपका टाइम है, एक्स क्या है प्रोडक्ट बी जो अमाउंट है, प्रोडक्ट अमाउंट है, जो प्रोडक्ट बी हमारा कितना बना था वही है ना, एक्स की वैल्यू मैंने वहाँ के ऊपर बताया भी है, ठीक। अब हम इसका ग्राफी निरूपण देख लेते हैं, है ना, किस बेस में हम निरूप, कैसे इसको हम ग्राफ में प्लॉट करने वाले हैं।
तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, x is equal to K zero T हमारे पास आया है। तो हमें सबसे पहले ग्राफ प्लॉट करना आना चाहिए x और t के बीच में, ठीक है। किसके किसके बीच में करना है, x और t के बीच में करना है। तो ग्राफ को प्लॉट करने के लिए हमें एक चीज़ तो याद रखना है कि y is equal to M X plus C का कॉन्सेप्ट याद रखना है। अगर x y axis में हम x को रखेंगे तो x लिखेंगे यहाँ पे। अब m देखो, अब इसको लिखते हैं और t को हम कहाँ रख रहे हैं, x axis में रखना है, तो t plus सी हमारा जीरो है। यहाँ पे मैं बता दूं ये x क्या है, x axis को बता रहे हैं, ये y यहाँ पर y axis को बता रहे हैं, ठीक। तो जो हम y axis को y में रखेंगे उसको हम जैसे अब लिखते हैं पहला ग्राफ हमारा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्राफ प्लॉट करना है किसके किसके बीच, x versus t के बीच, तब ये ग्राफ बनाएंगे। जो भी मैं बनाने वाला हूँ ग्राफ किसके किसके बीच में, x और t के बीच में। समझते हैं इसको। तो देखो मैंने y axis में किसको लिखा है, x को लिखा है, और x axis में यहाँ पे देख रहे हो ना, x axis में x जो हमने क्या लिखा है, t में लिखा है, मतलब टाइम को लिखा है, समय को, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है हमारा स्लोप, m हमारा क्या है, इसको भी लिख देते हैं, m हमारा है स्लोप, ठीक। और स्लोप कैसा है, पॉजिटिव है। यहाँ पर क्या कुछ नहीं, मतलब पॉजिटिव है, तो के जीरो भी पॉजिटिव है, तो स्लोप हमारा कैसा बनेगा। उसके बाद एक पॉइंट और याद रखेंगे, है ना। यहाँ पे देखो c क्या है हमारा, इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट जहां से वो उस लाइन को काटता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, जीरो है, जीरो है तो यहाँ पे कहाँ से जाएगा वो, जीरो से जाएगा। तो ये वाला ग्राफ हो जाएगा। और ग्राफ होने के बाद स्लोप हमारा क्या आएगा, स्लोप है हमारा K zero, small K zero. Clear है। के जीरो हमारा पता है रेट कांस्टेंट ही है, लिख देते हैं इसको अच्छे से, स्मॉल के जीरो, ठीक। तो ये हमारा हो गया स्लोप। अगर x और t के बीच अगर ग्राफ प्लॉट करने के लिए बोलेंगे तब के केस में। अब दूसरा है हमारा रेट कांस्टेंट और रेट और टाइम के बीच में, रेट और कंसंट्रेशन के बीच में याद रखेंगे, है ना। किसे किसके बीच में, रेट वर्सेस कंसंट्रेशन। समझते हैं इसको भी। पहला ग्राफ समझ गया, पहला x versus t के वैल्यू के बीच में, दूसरा पूछेंगे रेट या फिर अभिक्रिया की दर या फिर अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग और किसके बीच, दूसरा क्या है, कंसंट्रेशन किसको बोलते हैं, सांद्रता के बीच। किसकी सांद्रता, अभिकारक की सांद्रता। अगर इसके बीच अगर ग्राफ पूछा जाए तुमसे तो क्या करोगे, तब ग्राफ कैसे बनाओ नहीं, देखो ये हो गया, इधर आपका है वेग है, अभिक्रिया का वेग, अब इधर है कंसंट्रेशन मतलब सांद्रता, किसका, अभिकारक का। तो मैंने पहले भी बोला था जीरो ऑर्डर रिएक्शन अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, उसी को बोलते हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया, हमने ऊपर डेफिनेशन में देखा है। तो वेग हमारा कुछ नहीं होगा, डायरेक्टली स्ट्रेट चला जाएगा।
क्या चला जाएगा, सीधा स्ट्रेट चला जाएगा, क्योंकि चेंज हो, होगा ही नहीं, क्योंकि सांद्रता के साथ परिवर्तन उसको होना ही नहीं है, तो अभिक्रिया का वेग सीधा स्ट्रेट चला जाएगा। या फिर इसी को और क्या बना सकते हैं, रेट और देखो वेग को ही क्या बोलते हैं इंग्लिश में, रेट बोलते हैं, ठीक है, तो रेट भी लिख सकते हैं। सांद्रता को बोलते हैं कंसंट्रेशन, तो कंसंट्रेशन भी लिख सकते हो। अगर एक प्लॉट और आपसे पूछे रेट और टाइम के बीच, टाइम के बीच अगर पूछे तो अब तुमको, आपको पता है, मैंने पहले ही बोला था स्टार्टिंग में कि जो अभिक्रिया का वेग समय के साथ में कोई परिवर्तन नहीं आता, मतलब वो लगभग एक समान बना रहता है। स्टार्टिंग में जितना स्पीड है उतना ही लास्ट तक सेम स्पीड से रिएक्शन होते रहता है, मतलब टाइम के साथ उसकी अभिक्रिया के वेग में, रेट ऑफ द रिएक्शन में कोई भी परिवर्तन नहीं होने की वजह से उसमें भी ग्राफ कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा सीधा। तो ये दो तीन पॉइंट आप याद रखेंगे, क्योंकि जीरो ऑर्डर रिएक्शन में हमने पढ़ा है कि अभिक्रिया का जो वेग है या फिर रेट है अभिक्रिया का, वो समय में परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि इस प्रारंभ से लेकर अंत तक सेम रहता है, इसलिए ग्राफ इस टाइप से मिला, ठीक है। उसके बाद सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, तो ये वाला ग्राफ, और लास्ट में एक एक्स और टी के बीच अगर तुमसे पूछा जाए एक्स क्या है, उत्पाद की सांद्रता है ना, जो उत्पाद बना है एक्स, जो वैल्यू बना है उत्पाद का कंसंट्रेशन, प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन और टाइम के बीच अगर बनाने के लिए बोले तब आपको क्या करना है, इस टाइप से ग्राफ प्लॉट करने आना चाहिए। तो ये हो गया ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी मैंने बता दिया जीरो ऑर्डर रिएक्शंस का, इससे आप आसानी से बना पाएंगे जो भी आप जिस टाइप से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन से रिलेटेड जितने भी डाउट्स थे सब क्लियर हो गया होगा। तो आप अपने नोट्स में सिस्टमेटिक लिखेंगे इसको, है ना, अपने ईयरली एग्जाम के लिए, एनुअल एग्जाम के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो के लेक्चर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।